हाँ बच्चा लोग पढ़ लिया? क्या पढ़ना है आज हमको? class10 probability MCQs किस पर बेस्ड? कार्ड्स पर बेस्ड। ठीक है, तो मेरा नाम है Nazim beg और trigno Classes के साथ आज हम पढ़ने वाले हैं इसको स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में सुपर हैक्स आपको मिलेंगे, बड़ा बड़ा अच्छे कॉन्सेप्ट सीखेंगे हम लोग और कार्ड्स के ऊपर कोई भी प्रॉब्लम फंसने वाली नहीं है स्टूडेंट्स। इस वीडियो में स्टूडेंट्स हम सबसे पहले कार्ड्स का पूरा कॉन्सेप्ट समझेंगे, फेस कार्ड क्या होते हैं, एस कितने होते हैं, किंग्स कितने होते हैं, जैक कितने होते हैं और कुछ बेसिक बेसिक प्रॉब्लम्स लगाएंगे स्टूडेंट्स। थोड़ी अच्छी अच्छी प्रॉब्लम्स भी करेंगे और, और अच्छी अच्छी प्रॉब्लम्स के लिए हम एक नई वीडियो अलग से बनाएंगे। ठीक है बच्चों लोग, तो आज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि कार्ड का एक चार्ट तैयार करते हैं। कार्ड का एक चार्ट तैयार करते हैं स्टूडेंट्स। जैसा कि आप लोग को पता है डेक में 52 कार्ड्स होते हैं। ठीक है बच्चा लोग, हम इन 52 कार्ड्स को डिवाइड करते हैं चार कैटेगरी में, चार नामों के पास, जैसे कि नंबर 1 स्पेड, क्लब, हार्ट और डायमंड। ठीक है बच्चा लोग, इन चार कैटेगरी में हमने पूरी अपनी डेक को डिवाइड करा हुआ है स्टूडेंट्स। देखो 52 कार्ड्स होते हैं हर सूट के, इनको सूट कहा जाता है, हर सूट के तेरह तेरह कार्ड होते हैं, 13 कार्ड्स होते हैं, 13 यहाँ, 13 यहाँ, 13 यहाँ एंड 13 यहाँ। ठीक है बच्चा लोग, हर सूट में एस होता है, किंग, क्वीन, जैक। तो हर सूट में एक ace, 1 ace, 1 king, 1 queen, 1 jack, मतलब स्पेड में एक एस होगा, एक किंग होगा, एक क्वीन होगी, एक जैक होगा। ठीक है बच्चा लोग, क्लब में 1 ace, 1 king, 1 queen, 1 jack, heart में 1 ace, 1 Q king, 1 queen, 1 jack. ठीक है बच्चा लोग, 1 1 1 1, सारे के सारे 1 होते हैं। अब बात आती है, कार्ड थे स्पेड के 13, 4 कार्ड्स तो ये हुए, रिमेनिंग 9 कहाँ गए? रिमेनिंग 9 कहाँ गए? तो रिमेनिंग 9 जो होते हैं उस पर 2 लिखा होता है, 3 4 5 6 7 8 9 और 10। हर सूट में 4 कार्ड तो ऐसे होते हैं एक एस, एक किंग, एक क्वीन, एक जैक। ठीक है बच्चों लोग, हर सूट में चार चार कार्ड ऐसे होते हैं। बाकी के जो 9 रिमेनिंग कार्ड्स हैं हर सूट में उन पर ये लिखा होता है 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ठीक है बच्चों लोग, समझ आ रहा है? ठीक। अब इसके बाद बात आती है बेटा फेस कार्ड की। फेस कार्ड कौन से होते हैं? देखो स्टूडेंट्स, फेस कार्ड का मतलब ये है जिस पर कोई फेस बना हो। क्या क्वीन का कोई फेस होगा? बिल्कुल होगा। किंग का ही फेस होता है और जैक का ही फेस होता है, एस का फेस नहीं होता है स्टूडेंट्स। तो हम किंग, क्वीन और जैक के जितने भी कार्ड्स थे सारे के सारे कार्ड्स को फेस कार्ड कहते हैं। मतलब क्या है, पूरी डेक में 4 फेस कार्ड होंगे किंग, किंग के बेटा, और 4 फेस कार्ड्स होंगे क्वीन के, और 4 होंगे जैक्स के। ठीक है, यानी कि इन 12 कार्ड्स को हम फेस कार्ड्स कहते हैं। ये 12 कार्ड जो है, 12 cards are face cards including 4 queen, 4 king, 4 jacks. आए बात समझ में? ना तो कोई दिक्कत किसी को? ठीक। अब कलर के बारे में बात करते हैं। अगर इनकी शेप बनाना चाहें तो हम शेप भी बना सकते हैं। स्पेड की शेप होती है बच्चा लोग ये, क्लब की शेप होती है बच्चा लोग ये, हार्ट की बच्चा लोग शेप होती है ये, और डायमंड की शेप होती है बच्चा लोग ये, जस्ट लाइक ईंट, इस तरीके से। अब कलर की बात करते हैं। कभी ताश की गड्डी पकड़ी बच्चा लोग, अगर देखा होगा तो उसमें दो तरीके के कलर निकलते हैं, ब्लैक और रेड। ब्लैक और रेड कलर होते हैं ब्लैक और होता है रेड। ठीक है बच्चा लोग, अब कितने ब्लैक हैं कितने रेड हैं? 26 कार्ड होते हैं बच्चे लोग ब्लैक और 26 कार्ड होते हैं रेड। कौन से ब्लैक हैं कौन से रेड हैं देखें। स्पेड होते हैं ब्लैक, क्लब होते हैं ब्लैक, ये होते हैं रेड और ये होते हैं रेड। स्पेड और ब्लैक और क्लब हो गया ब्लैक, हार्ट और डायमंड हो गया रेड। ठीक है बच्चे लोग, याद रहेगा। अगर याद ना रहे तो एक छोटी सी ट्रिक होती है याद रखने की ट्रिक बनाई बेटा मैंने, R D H and B S C. B stand for black, R stand for red. Colour याद करने का एक सुपर हैक ले जाएं आप, आप लोग। R for red, D for diamond, H for heart, यानी कि रेड कलर का डायमंड और हार्ट होगा, आर डी एच। अब बी एस सी क्या कहता है? B for black, S for spade, C for club. Black colour का स्पेड और क्लब होगा। बात समझ में आई? आर डी एच क्या है? डायमंड और हार्ट रेड के होंगे। बी एस सी क्या है? ब्लैक होगा, स्पेड और क्लब। ठीक है बच्चा लोग, आए बात समझ? पूरी ताश की गड्डी में कितने पत्ते? बावन। स्पेड कितने? तेरह। ब्लैक कितने? तेरह। Heart thirteen, diamond thirteen. Face card twelve होते हैं। पूरे डेक में एस होते हैं चार, किंग होते हैं चार, क्वीन होते हैं चार, जैक होते हैं चार। बाकी के पत्तों पर क्या लिखा रहता है? Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ठीक है बच्चा लोग, इतना नोट कर लें। अभी लगाते हैं problem. ठीक है बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। क्या कहता है क्वेश्चन पढ़ते हैं। A card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards. कोई डेक है जिसमें 52 कार्ड्स हैं, उससे कोई कार्ड निकाला गया। ठीक है बच्चों लोग, आगे the probability of a seven of spade is, तो कह रहे हैं वो कार्ड सेवन होगा वो भी स्पेड का, सेवन होगा वो भी स्पेड का, यानी कि ये नाम ये किसका होना चाहिए? स्पेड का। इसकी probability क्या है? स्पेड में कितने कार्ड्स? थर्टीन। ठीक है बच्चा लोग, क्या निकाला गया? सेवन। कितनी बार आता है? सिर्फ एक बार, हर नंबर एक एक बार आ रहा है। ठीक है बच्चा लोग, क्या आंसर हुआ? फेवरेबल आउटकम क्या हुआ बच्चा लोग? वन। सेवन नहीं लिखना है, सेवन तो नंबर है बेटा, आया कितनी बार? एक बार। अब ये कार्ड निकाला कितने किसमें से गया? देखो स्टूडेंट्स, बच्चों को डाउट रहता है कि टोटल थर्टीन होंगे कि फिफ्टी टू होंगे। हमसे स्पेड की बात कर रहे हैं, स्पेड के थर्टीन कार्ड्स होते हैं, तो बच्चा समझते हैं कि टोटल थर्टीन है। ऐसा नहीं होता, जहां से निकाले गए वो टोटल होते हैं। हमने कहां से निकाले? फिफ्टी टू में से, तो हमारे पास टोटल आउटकम कितना होगा बच्चा? Fifty two. Total outcome fifty two. Probability find करने का तरीका आपको पता है, favourable upon total. Probability of an event क्या हुई बेटा? Favourable outcome upon total outcome. F for favourable, O for outcome, T for total, O for outcome. तो favourable outcome upon total outcome. क्या आंसर आया? One by fifty two. Match कर लो, बहुत आसान है, बेसिक सा क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, नोट करें। अगला क्वेश्चन करते हैं।
ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन है, one card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards. यहाँ तक कोई मतलब ना है, करें एक कार्ड निकाला गया 52 पत्तों में से, कोई दिक्कत नहीं है। आगे करें, the probability of a king of red colour, ये इंपॉर्टेंट है। इस बार क्या निकाला गया है? किंग, वो भी किसका? रेड कलर का। ठीक है बच्चों, जरा मुझे बताएँ किंग कितने हैं? किंग टोटल है 4, ठीक, उन 4 में से ब्लैक कितने हैं? 2, रेड कितने हैं? 2। बात समझ में आई बेटा? तो इसको लिखते हैं आंसर में, किंग ऑफ रेड कलर कितने हैं? 2, यानी कि ये तुम्हारे फेवरेबल होगा बच्चा। और टोटल कितने हैं? 52। तो probability क्या आई? 2 upon 52, favourable upon total, favourable upon total, यानी कि one by twenty six, two one जा टू, टू टू जा फोर, वन बचा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन बाय ट्वेंटी सिक्स। आया समझ? बहुत बेसिक से क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, अब थोड़ा अच्छे क्वेश्चन करते हैं, नोट कर लें। अगला क्वेश्चन स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि one card is drawn from a well shuffled deck of 52 playing cards. इस बार भी वही कहानी है कि एक कार्ड निकाला गया, वही 52 पत्तों में से निकाला गया है। ठीक है चलो, तो कह रहा है probability फाइंड करो नॉन फेस कार्ड की। जरा बहुत जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएँ क्या आंसर आया इसका, नॉन फेस कार्ड कितने होंगे। ठीक है, मैं कराऊं? ठीक, मैं कराता हूँ। इसमें समझो 52 कार्ड्स हैं, 12 cards are face card, 12 cards are face card, तो बाकी के जो बचे सारे नॉन फेस कार्ड होंगे। तो सबसे पहले लगाओ number of non face card, non face card equal 52 minus face card. ठीक है चलो, यानी कि 52 माइनस 12, दिस इज 40। बात समझे? ये क्या निकाल लिया मैंने? नॉन फेस कार्ड निकाल लिया। चलो अब इसकी probability, तो ये हमारे हुआ क्या? फेवरेबल आउटकम हुआ। और टोटल कितना है बच्चा लोग? 52 है। कहां से निकाले गए? 52 में से निकाले गए। तो probability क्या होगी? बिल्कुल बेसिक, 40 बाय 52, 4 टेन जा 40, 4 थर्टीन जा 52, यानी कि आंसर आया ten by thirteen, ten by thirteen. Match करें ये वाला ऑप्शन। ठीक है, आया समझ? नोट करें, अगला क्वेश्चन करते हैं।
ठीक है स्टूडेंट्स, अगला क्वेश्चन है, a card is drawn at random from a well shuffled pack of 52 cards. करें कार्ड रैंडमली निकाला गया, तो रैंडम का मतलब क्या है कि हमने बिना किसी लॉजिक के साथ ऐसे ही हाथ डाला निकाल लिया, कोई लॉजिक नहीं लगाया, कोई देख दाख के ना सिंपल निकाल हाथ डाला और निकाल लिया, कुछ हमने उसमें सोचा नहीं कौन सा निकालें क्या सोचा, बिना सोचे समझे ऐसे समझ लें, बिना सोचे समझे ऐसे निकाला और देख लिया कार्ड। ठीक है बेटा, करें एक कार्ड को रैंडमली निकाला गया, तो वो कार्ड क्या होगा, probability से क्या होगी कि ना neither a red nor a queen, मतलब ना तो वो रेड हो और ना ही वो क्यून हो, ना तो वो रेड हो और ना ही वो क्यून हो। स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन के सिर्फ फेवरेबल आउटकम ही इंपॉर्टेंट है, probability इंपॉर्टेंट नहीं है बच्चा, probability तो बहुत आसान निकल जाएगी। समझो इसमें दो बातें दी गई हैं, नीदर आर रेड, ना तो रेड हो, अब हमें क्या नहीं लेना है, रेड नहीं लेना है। रेड है कितनी, 13 एंड 13, 26 कार्ड्स आर रेड, यानी कि ये 26 हट गए, नॉर अ क्यून, और ना ही क्यून लेनी है। तो बच्चों समझो अब क्यून होती हैं चार, इन चार क्यून में से दो क्यून तो रेड के साथ चली गई, ये लेना नहीं है, 26 तो जेड का बेटा हमारे, प्लस दो क्यून हमारे पास और बचती हैं, ये भी हमें नहीं लेना है। हमसे क्या बोला गया है, neither a red nor a queen, ना ही रेड हो ना ही क्यून हो, तो रेड वाले भी हट जाएँगे और उसमें जो क्यून आई थी वो तो हटी गई, जो बची क्यून वो भी हट जाएँगे। क्या बात समझ में आई इतनी? पक्का कोई दिक्कत? ठीक। Number of cards which are neither a red nor a queen, कितने हुए बच्चा लोग, 26 ये चले गए और दो ये चले गए, यानी कि 28 चले गए। किस में से, 52 माइनस 28 यानी कि 24। ठीक है बच्चों, टोटल कितने हैं, 52 है। देखो कहां से निकाले गए, 52 से। probability क्या होगी, फेवरेबल अपॉन टोटल। ठीक है, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर थर्टीन जा, फोर टेल मारा बेटा, सिक्स बाय थर्टीन मैच करो, सिक्स बाय थर्टीन। क्या इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, सिर्फ और सिर्फ ये लाइन, ये नंबर फाइंड करेगा ये, अगर इसके फेवरेबल आपने निकाल लिए बच्चा लोग तो कोई दिक्कत नहीं होगी। कैसे निकाले गए, neither a red nor a queen, जो रेड है वो भी नहीं लेना है, जो क्यून है वो भी नहीं लेना है। तो रेड 26 थे, उसमें दो क्यून थी वो हटा दी, रेड भी हट गया बेटा। बाकी दो क्यून एक्स्ट्रा बचे बेटा मेरे पास, मैंने वो भी हटा दी, यानी कि 28 माइनस कर दिए, 52 से 24 बच गया, बाकी probability निकाल ली। नोट कर लिया, अगला क्वेश्चन करते हैं।
अगला क्वेश्चन स्टूडेंट्स कह रहा है a card is drawn at random from a well shuffled of 52 cards. एक कार्ड रैंडमली सिलेक्ट करा गया 52 कार्ड से। कह रहे हैं probability ऑफ गेटिंग, तो फाइंड करना है probability क्या गेट करने की, neither an ace nor a king, ना तो एस हो ना ही किंग हो। अब तो ये क्वेश्चन मजाक होगा स्टूडेंट्स, अभी करा हमने से क्वेश्चन बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट पे। कैसे नीदर एन एस, एस ना हो, कितने एस हैं? चार, ये चार नहीं लेनी है, ठीक। नॉर अ किंग, कोई किंग भी ना हो, कितने किंग बच्चों? चार, मतलब एस और किंग छोड़ के कुछ भी आ जाए हमारे पास। बात समझ में आई? तो हमारे आंसर में एस नहीं आएगा और किंग नहीं आएगा। कितने एस थे? चार। कितने किंग हैं? चार, यानी कि फोर और फोर एट, ये नहीं आएंगे हमारे आंसर में। ठीक है बच्चा लोग, बात समझ में आई? सिर्फ और सिर्फ फेवरेबल आउटकम ही फाइंड करना थोड़ा सा ट्रिकी है स्टूडेंट्स, बाकी कुछ नहीं है। ठीक, इस क्वेश्चन को हम करते हैं फेवरेबल आउटकम कितने हो गए, ऐसे लिख लो, number of cards which neither red sorry neither ace nor king, ना तो वो एस है और ना ही किंग है, वो फोर प्लस फोर, ये नहीं बच्चा लोग, fifty two minus four plus four, ये तो एस हैं, ये किंग है, हमें नीदर लगा हुआ नहीं निकालनी है, तो फिफ्टी टू माइनस एट यानी कि फोर्टी फोर। तो ये हमारे हो गए फेवरेबल। क्या होगा बच्चे लोग? फेवरेबल। और टोटल क्या होंगे? फिफ्टी टू कहां से निकाला? फिफ्टी टू से निकाला गया है। ठीक है, तो probability क्या होगी स्टूडेंट्स? Forty four upon fifty two, four eleven जा फोर थर्टीन जा, तो इलेवन बाय थर्टीन हमारा आंसर हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, समझ में आया? अगर कोई डाउट रहा हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं बच्चे लोग, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में इसके अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेकर। ठीक है बच्चे लोग, नोट कर लें।